हेलो स्टूडेंट, कैसे हैं आप सब? उम्मीद करता हूं आप सब अच्छे होंगे, मस्त होंगे, बेहतर होंगे, आपकी पढ़ाई बेहतर चल रही होगी। और Class-12th Biology में आज एक महत्वपूर्ण यहां पर हम वीडियो लेकर आ चुके हैं। जिन बच्चों का त्रैमासिक परीक्षा होना है Mp Board में या अदर स्टेट में, तो प्यारे बच्चों ये द्वादश कक्षा द्वादश जीव विज्ञान 2022-23 देख सकते हैं, त्रैमासिक परीक्षा का पेपर है। और मैं आपको बता देना चाहता हूँ ये गवर्नमेंट स्कूल का पेपर नहीं है, सरस्वती स्कूल का पेपर है। सरस्वती स्कूल में पहले एग्जाम हो चुका है। अब जिनका भी एग्जाम जैसे 7 अक्टूबर Mp Board में 7 अक्टूबर से है। और ये प्रश्न प्यारे बच्चों आपको तैयार कर लेना चाहिए, क्योंकि जि-, जितने भी प्रश्न है ना वो सेलेक्टेड क्वेश्चन रहते हैं। तो ये मत सोचना कि इन प्रश्नों को तैयार करना नहीं है, ये, ये आपको एक मॉडल स्वरूप मिल रहा है, यानी हूबहू हो सकता है कुछ इधर उधर क्वेश्चन बाकी आपको मिल जाए। इसमें से लगभग आपको 20 से 25 नंबर तो डेफिनेट देखने को मिलेगा ही मिलेगा, क्योंकि यहां से आपको सेलेक्टेड जितने भी क्वेश्चन अथवा सहित प्रश्न तैयार कर लोगे तो कहीं ना कहीं प्रश्न आपको देखने को मिल जाएगा। तो एक मॉडल पेपर ही होता है, समझ रहे हो। तो ये मॉडल पेपर के जैसे ही आपका ये पेपर 70 नंबर का एग्जाम होगा, देख सकते हैं 70 नंबर का 3 घंटे का समय रहेगा। तो पूरे प्रश्न तैयार करना। चलिए शुरू करते हैं फटाफट, स्क्रीनशॉट ले लेना, क्वेश्चन हम देख लेते हैं, क्योंकि हमको पता है कि मेरे बच्चों एग्जाम बहुत पास है, तो कोशिश यही कर रहा हूं कि मॉडल स्वरूप जो भी पेपर मुझे मिल रहे हैं वो मैं आपको प्रोवाइड कर रहा हूं। और जल्दी मैं अभी ये कुछ वीडियो लाऊंगा त्रैमासिक के लिए, तो आप चिंता ना करें। जैसे हिंदी इंग्लिश के भी कुछ लेक्चर तैयार हो रहे हैं और जल्दी आपके लिए मिलने वाले हैं, ठीक है। तो आप लोग तैयार कर लेना। और मैं तो ठहरा Biology का नहीं हूँ भाई साहब, फिजिक्स केमिस्ट्री पढ़ाता हूँ, तो ऑब्जेक्टिव वगैरह तो बता नहीं सकता। आप लोग क्वेश्चन देख लो फटाफट, इसका मैं आंसर यदि कोशिश करूंगा कि सर से बात करके टेलीग्राम में शेयर कर दूं, या कि मैं अलग से इसका मैं वीडियोज भी बनवा सकता हूं, ठीक है। तो निषेचन के बाद बीजांड में बनता है बताओ बीज, फल, भ्रूण, भ्रूण को, अ, भ्रूण पोष, भ्रूण कोष यहाँ पर और एक भ्रूण, अ, भ्रूण पोष है, ठीक है। तो जो भी आंसर होगा आप देख लेना। अगला क्वेश्चन है, सरटोली कोशिका पाई जाती है वृषण में, अंडाशय में, वृक्क में, यकृत में। तीसरा क्वेश्चन है, गोनोरिया रोग निम्न में, अ, निम्न के द्वारा होता है, विषाणु, जीवाणु, कवक, इनमें से कोई नहीं। चौथा क्वेश्चन है, जीन विनिमय शब्द का सर्वप्रथम प्रयोग किसने किया? मॉर्गन, जेनसन, जोहानसन, मेंडल। किसने किया आप लोग जानो। सारे प्रश्नों को तैयार कर लेना। नाइट-, नाइट्रोजनी क्षार जो केवल आरएनए में पाया जाता है, साइटोसिन, एडेनिन, ग्वानिन, यूरेसिल, बताओ जरा, ठीक है। संयोजी कड़ी का उदाहरण है पेरीपेट्स, आर्कियोप्टिस, उपरोक्त दोनों, इनमें से कोई नहीं। वंशागति की इकाई क्या है? जीन है, लक्षण पुरुष, जीन पुरुष, गुणसूत्र। एक एक क्वेश्चन तैयार कर लेना। अभी आपको यहाँ पे तो ऑब्जेक्टिव वगैरह है, लेकिन प्रश्न जो है उनको तैयार ही कर लेना है। खाली स्थान भरिए, परागकण की बाह्य भित्ति कहलाती है, क्या कहलाती है? डीएनए एक, अ, किस प्रकार का पदार्थ है? ब्रह्मांड की उत्पत्ति किस पदार्थ से हुई है? अनुवांशिकी के जनक कौन है? बीज रहित फल बनाने की क्रिया को क्या कहते हैं? सिफिलिस क्या है भाई साहब? अ, फील पांव रोग से संक्रमण से होता है, मतलब किसके संक्रमण से होता है? एक शब्द में उत्तर है प्रतिविषाणु प्रोटीन का नाम बताइए। समजात अंग के उदाहरण लिखिए। आर ओ, क्या लिखा है? आपेरान अवधारणा किसने प्रस्तुत की? पूर्ण संलग्नता किस जीव में दिखाई देती है? गर्भाशय की आंतरिक परत क्या कहलाती है? पराग कणों का पराग कोश से वर्तिकाग्र तक पहुंचना क्या कहलाता है? ठीक है, और एयूजी, एयूजी कौन सा कोडान है? इसके बाद सही जोड़ी है, देख सकते हैं, गर्भाशयी नली, गाल्गी बॉडी, एक्रोकोम, यूए, समापन कोडान। ये देख लो थोड़ा सा, आप लोग स्क्रीनशॉट ले लो तो समझ में आ जाएगा, आप लोग आ, करते रहना। जितने भी प्रश्न तैयार कर लेना, मॉडल स्वरूप ये पेपर है, समझ लो बहुत ही महत्वपूर्ण है। इसका मैं ऑब्जेक्टिव एक अलग से आपको प्रोवाइड करवा दूंगा, बिल्कुल आप चिंता ना करें। ओके, चलिए यहां पर देख लो आप लोग, सही जोड़ी भी आएगा। सात चौक अट्ठाईस, अट्ठाईस नंबर का ऑब्जेक्टिव आना है, तो जिससे ऑब्जेक्टिव यदि बन रहा है तो समझ लो उसका अच्छा रिजल्ट आने वाला त्रैमासिक का। देखो क्वेश्चन देखो, परागण किसे कहते हैं, पुरुष जनन तंत्र के नाम लिखिए। ठीक है, दूसरा क्वेश्चन है आपका, यहां से क्वेश्चन, क्वेश्चन स्टार्ट होता है क्वेश्चन नंबर फाइव से, फिर क्वेश्चन नंबर सिक्स में स्वपरागण परपरागण में आ, मतलब अंतर भी आ सकता है, परिभाषा यहाँ पर पूछा है, है ना। और एमनियोसेंटेसिस क्या है, देखो कोई भी आप टॉपिक देखोगे हमारे चैनल पे आपको मिल जाएगा, बस आपको क्या करना है, टॉपिक का नाम लिखना, Shiv Coaching Classes लिखना है। हर एक टॉपिक पर वीडियो ऑलरेडी बने हैं। बहुप्रभाविता क्या है, जीवाश्म किसे कहते हैं। अगला क्वेश्चन देखो, इंटरफेरॉन क्या है, मेंडल की प्रभाविकता का नियम बताओ। किशोरावस्था की कोई तीन समस्याओं का वर्णन कीजिए। देखो कुछ बच्चे कहेंगे सर अभी तो आपका कोर्स चैप्टर सिक्स चल रहा है और आगे के यदि सिलेबस है तो हम कहाँ से पाएं, तो पुराने प्लेलिस्ट में आप जाओ, है ना, पुराने लेक्चर देखो पूरे, कोई दिक्कत नहीं है, टॉपिक में कोई चेंजेस नहीं है, बेहतर रूप से आप उसे भी समझ सकते हो। किशोरावस्था की तीन समस्याओं का वर्णन कीजिए। यूरे एवं मिलर के प्रयोग का नामांकित चित्र बनाइए। अनुवांशिक कूट की विशेषताएं बताना है। संलग्नता किसे कहते हैं, कितने प्रकार के होते हैं। क्वेश्चन नंबर इलेवन है, यौन संचरित रोग क्या है, गोनोरिया, सिफिलिस तथा एड्स रोग के रोगाणुओं का नाम लिखिए। बहुत ही महत्वपूर्ण है भाई साहब। मानव शुक्राणु की रचना का सचित्र वर्णन कीजिए। द्विनिषेचन क्या है, इसका महत्व लिखिए। त्रिसंलयन क्या है, कहां और कैसे संपन्न होती है। मानव जन, मादा जनन तंत्र के भागों का नाम लिखिए। अंडाशय का वर्णन कीजिए। बढ़िया क्वेश्चन है, सारे question selected. Down syndrome, Turner syndrome का वर्णन कीजिए। सेलेक्टेड क्वेश्चन है, अब इनको भी आप सेलेक्ट मत करना कि भाई बीस क्वेश्चन है, इसमें भी सर ऐसा कोई चार क्वेश्चन मिल जाए कि पांच पांच नंबर में मिल जाए, चार पांच बीस और दस नंबर चीटिंग से पास हो जाएंगे, ऐसा नहीं है, समझ रहे हो। प्लीज आप जितने इसमें क्वेश्चन है एक एक क्वेश्चन बिल्कुल आप मिस मत करो, सभी प्रश्नों को तैयार करो। समजात एवं समवृत्ति अंगों को उदाहरण देकर समझाइए। लिम्फोसाइट बी लिम्फोसाइट है और टी लिम्फो लिम्फोसाइट में मतलब जो भी है वर्णन या इसको समझाना है। साल्विया में कीट परागण की विधि का सचित्र वर्णन कीजिए। बीजांड की संरचना का सचित्र वर्णन, क्या बढ़िया क्वेश्चन है यार, है ना, सिलेक्टेड क्वेश्चन है। कोई भी टीचर क्वेश्चन भी देगा तो ऐसे ही क्वेश्चन आपको मिलेंगे, समझ रहे हैं ना। डीएनए के द्विकुंडलीय मॉडल का सचित्र वर्णन कीजिए। अभी आपको Biology के इंपॉर्टेंट क्वेश्चन की सीरीज जो चैप्टर फोर तक करा दिए गए हैं उसमें सारे प्रश्न देखने को मिलेंगे, ये सारे प्रश्न उसके अंतर्गत है, है ना। शुक्रजनन क्या है, शुक्रजनन की
स्वागत करता हूँ। आज।
सॉरी शुक्रजनन क्या है, शुक्रजनन की प्रवस्थाओं को रेखा चित्र की सहायता से समझाइए। फिर अगला पर बच्चों एचआईवी की संरचना का सचित्र वर्णन कीजिए। एड्स की रोकथाम के कोई चार उपाय लिखिए। और फिर डीएनए अंगुली छापन क्या है, इसकी क्रियाविधि और उपयोगिता का वर्णन कीजिए। और भी है सत्रह क्वेश्चन आई है। देखो भाई साहब, तो आपका पांच से हो जाएगा तो पांच छह सात आठ नौ दस ग्यारह बारह तेरह चौदह पंद्रह सोलह सत्रह, तो चार तीन बारह तेरह क्वेश्चन है। तेरह क्वेश्चन में तेरह तेरह चार सत्रह, तो चार क्वेश्चन तो ऑब्जेक्टिव में अट्ठाईस नंबर का हो गया, और तेरह क्वेश्चन में तेरह दूनी छब्बीस, छब्बीस क्वेश्चन है कुल मिलाकर के। इस पेपर में छब्बीस क्वेश्चन आप तैयार कर लो, और हो सकता है छब्बीस क्वेश्चन में से प्यारे बच्चों दस क्वेश्चन आपको देखने को मिल जाए। या आपका जो चल रहा है ना त्रैमासिक एग्जाम होगा आपके गवर्नमेंट स्कूल में, Mp Board में, तो उनको इन प्रश्नों को तैयार कर ही लेना चाहिए, किसी भी दम पे कर लेना चाहिए। आप लोग जैसे कुछ लोग कहते हैं कि सर आप पुराने पेपर दे दीजिए, हो, हो आपके पास हो तो पुराने पेपर दे दीजिए ताकि हमारा तैयारी हो सके। अरे भाई पुराने पेपर की मत बात करो, अभी नया नया देखो एकदम सेलेक्टेड है, ब्लूप्रिंट के आधार पर क्वेश्चन बने हैं, बढ़िया है, आप लोग तैयार कर लो। ओके, तो सभी प्रश्नों को तैयार कर लेना, उम्मीद करता हूं कि आप लोग तैयार कर लेंगे। और इसका मैं जो है प्यारे बच्चों टेलीग्राम में शेयर कर दूंगा इस पेपर को, कोई दिक्कत नहीं, आप परेशान मत होना। और वीडियो पाने के लिए चैनल को सब्सक्राइब कर लें, ऐसे ही वीडियो हम आपके लिए लाते रहेंगे और हेल्पफुल आपके लिए काम करते रहेंगे। और लाइक करना ना भूलें। जय हिंद, वंदे मातरम।